नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के मंत्री आलमगीर आलम को ईडी ने किया गिरफ्तार। ईडी ने झारखंड के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम को गिरफ्तार कर लिया है। ईडी आलमगीर आलम से उनके सचिव संजीव कुमार लाल के नौकर जहांगीर लाल के फ्लैट से 32 करोड़ 20 लाख रुपए नकद बरामद होने और राज्य के ग्रामीण विकास विभाग के कथित अनियमितताओं से संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग मामलों में पूछताछ कर रही थी। झारखंड के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम इस मामले में बुधवार को लगातार दूसरे दिन पूछताछ के लिए रांची स्थित ईडी के दफ्तर में पहुंचे थे। ईडी ने मंगलवार को उनसे सुबह साढ़े दस बजे से लेकर देर शाम तक पूछताछ की थी। बता दें, ईडी ने घंटों की पूछताछ के बाद यह कार्रवाई की है। आलमगीर आलम को गिरफ्तार किए जाने के बाद एक मेडिकल टीम ईडी के जोनल कार्यालय पहुंची। इस टीम ने मंत्री आलमगीर आलम के स्वास्थ्य की जांच की। मंत्री से मिलने के लिए उसकी पत्नी और बेटी भी ईडी के दफ्तर पहुंची। बता दें, ईडी ने आलमगीर आलम को 14 मई को रांची जोनल कार्यालय में पेश होने के लिए समन जारी किया था। गर्मी छुट्टी की डेट बदलने पर फंसे चार जिलों के डीईओ। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने राज्य सरकार के सभी कोटि के स्कूलों में छुट्टी को लेकर वार्षिक कैलेंडर जारी किया है। इसी के अनुरूप सभी स्कूलों में अवकाश निर्धारित है, लेकिन रांची सहित चार जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों ने इसे नजरअंदाज करते हुए गर्मी की छुट्टी की तिथि में बदलाव कर दिया है। इनमें रांची, दुमका, हजारीबाग तथा धनबाद शामिल हैं। अब परिषद के निदेशक आदित्य रंजन ने इसे गंभीरता से लेते हुए इन चारों जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा रांची के जिला शिक्षा अधीक्षक को तीन दिनों के अंदर स्पष्टीकरण मांगा है। बता दें, निदेशक ने इन अधिकारियों को कैलेंडर में बदलाव से संबंधित आदेश को तुरंत रद्द करने का आदेश देते हुए पूछा है कि आखिर किस परिस्थिति में उनके द्वारा विभागीय सचिव के अनुमोदन से जारी छुट्टी के कैलेंडर में बदलाव किया गया। उनसे यह भी पूछा है कि इस लापरवाही और स्वेच्छाचारिता के विरुद्ध क्यों नहीं उनके विरुद्ध विभागीय कार्रवाई चलाई जाए। आदित्यपुर औद्योगिक केंद्र की बालाजी कंपनी में आग लगने से सात मजदूर झुलसे। जमशेदपुर से सटे आदित्यपुर औद्योगिक क्षेत्र के फेज छह स्थित बालाजी कृष्ण इंजीटेक में बुधवार को दोपहर में आग लग गई। इस घटना में कंपनी में काम कर रहे सात मजदूर झुलस गए हैं। घायलों को कंपनी प्रबंधन के द्वारा तत्काल टीएमएच भेजा गया, जहां बर्न केयर यूनिट में उनका इलाज चल रहा है। घायलों में से एक की स्थिति गंभीर है। आग लगने की सूचना पाकर झारखंड अग्निशमन विभाग की दो दमकल पहुंची। व काफी मकसद के बाद आग पर काबू पाया। जानकारी के अनुसार दोपहर में कंपनी के हीट ट्रीटमेंट मशीन में तेल डाला जा रहा था। इसी दौरान चिंगारी भड़की और देखते ही देखते विकराल रूप धारण कर लिया। आग लगने की वजह से कंपनी में अफरा तफरी मच गई। इसी क्रम में कंपनी परिसर में काम कर रहे सात मजदूर इसकी चपेट में आ गए। घटना में हुए नुकसान का आकलन अभी नहीं हो पाया है।
नफरत की राजनीति कर देश को मुद्दे से भटका रहे पीएम मोदी, तेजस्वी यादव। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बुधवार को चार जनसभाएं की है, जिसमें चतरा, हजारीबाग, गिरिडीह और कोडरमा में भाजपा विरोधी गठबंधन इंडिया के उम्मीदवारों के पक्ष में प्रचार के दौरान उन्होंने भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि पीएम मोदी देश को मुद्दे से भटका रहे हैं। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री ने देश के प्रधानमंत्री पर नफरत की राजनीति करने का भी आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि पीएम के एजेंडे में विकास की बजाय नफरत भरी हुई है। वे कभी भी देश के मुद्दे पर बात नहीं करते। जुमले के जाल में देश की जनता को उलझा रहे हैं। पीएम मोदी अपनी सभा में एक भी उपलब्धि नहीं गिना पा रहे। उन्होंने कहा है कि 10 साल पहले पीएम ने जनता से जो वादे किए थे उसके बारे में भी वे बात नहीं कर रहे। Jharkhand पुलिस ने साइबर ठगों से बचाए ग्यारह पॉइंट तीन दो करोड़ रुपए। Jharkhand पुलिस अब तक ग्यारह करोड़ बत्तीस लाख तीस हजार रुपए साइबर अपराधियों के पास जाने से बचा चुकी है। ये वे पैसे हैं जिनकी ठगी साइबर अपराधियों ने आम लोगों से की थी, लेकिन ठगी के बाद इन पैसों को साइबर अपराधी किसी एटीएम या बैंक अकाउंट से नहीं निकाल सके हैं, क्योंकि Jharkhand पुलिस की ओर से इन बैंक खातों को फ्रीज कर दिया गया था। बता दें, साइबर थाना प्रभारी नेहा बाला ने बताया है कि राज्य में साइबर अपराध की रोकथाम के लिए हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन जीरो चालू है। इसके माध्यम से आम लोग साइबर अपराध से संबंधित मामलों की कभी भी रिपोर्ट कर सकते हैं। ठगी से जुड़े मामलों की रिपोर्ट होने पर साइबर ठगी की घटना में प्रयुक्त बैंक खाता और ट्रांजैक्शन को ब्लॉक कर दिया जाता है। इस हेल्पलाइन नंबर में मार्च 2022 से लेकर अब तक बाईस हज़ार नौ सौ चौबीस शिकायतें दर्ज की गई है। गांडे में सीएम चंपई और कल्पना सोरेन बोली, संविधान बचाने का है चुनाव। गिरिडीह के गांडे में इंडिया अलायंस की ओर से चुनावी सभा किया गया। गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए कल्पना सोरेन इंडिया अलायंस के प्रत्याशी हैं। उन्हें जिताने के लिए गठबंधन ने पूरी ताकत झोंक दी है। बता दें, गांडे विधानसभा क्षेत्र के बेगाबांध पेसरा टांड फुटबॉल मैदान चुनावी सभा का आयोजन किया गया। इस सभा में मुख्यमंत्री चंपई सोरेन, बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव, मंत्री हफीजुल हसन, मंत्री बन्ना गुप्ता, विधायक अरुण चटर्जी, राज्यसभा सांसद सरफराज अहमद, सदर विधायक सुदीप कुमार सोनू, कांग्रेस जिला अध्यक्ष धनंजय सिंह मौजूद थे। चुनावी सभा को Jharkhand के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने संबोधित करते हुए कोडरमा लोकसभा के भाकपा माले प्रत्याशी विनोद कुमार सिंह और गांडे विधानसभा उपचुनाव की झामुमो प्रत्याशी कल्पना सोरेन के पक्ष में मतदान की अपील की है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि वर्ष 2019 में भाजपा ने नारा दिया था कि पैंसठ सीट विधानसभा में जीतेंगे, लेकिन जनता ने 25 पर रोक दिया। उन्होंने कहा है कि यह चुनाव देश और संविधान बचाने का है। Jharkhand बोर्ड आठवीं और ग्यारहवीं का रिजल्ट जल्द होगा जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट जारी करने के बाद अब आठवीं और ग्यारहवीं क्लास का रिजल्ट जारी करने वाला है। विद्यार्थी अपना परिणाम official website jac result dot com या jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर चेक कर सकेंगे। बता दें, रिजल्ट आज या कल इस वीक कभी भी जारी हो सकता है। आठवीं का रिजल्ट पहले जारी किया जाएगा, इसकी तैयारियां शुरू हो गई है।
आपको बता दें कि 8 लाख से अधिक उम्मीदवार नतीजे का इंतजार कर रहे हैं। आपको बता दें, मार्च में आठवीं बोर्ड की परीक्षा हुई थी। पिछले साल की बात करें तो अप्रैल में परीक्षा हुई थी और जून में रिजल्ट आ गया था। ऐसे में इस बार परीक्षा पहले हुई थी तो अब रिजल्ट भी मई में ही आ जाना चाहिए। हॉकी लीग पुरुष में गुमला व महिला वर्ग में सुपर क्वीन विमेंस क्लब की टीम जीती। हॉकी Jharkhand के सहयोग से हॉकी रांची द्वारा आयोजित हॉकी रांची लीग में बुधवार को पुरुष वर्ग में गुमला व महिला वर्ग में सुपर क्वीन विमेंस क्लब की टीम ने अपने अपने मुकाबले जीते हैं। महिला वर्ग में super queen women's club new rising Huldungu को एक तरफा मुकाबले में आठ एक से हराया है। वहीं पुरुष वर्ग में हॉकी टीम ने जादूर अखाड़ा खूंटी के खिलाफ चार दो से जीत दर्ज की है। आयोजन को सफल बनाने में हॉकी रांची के माइकल लाल, जयंत करकेट्टा, अश्रिता लकड़ा लोग शामिल थे। मंत्री आलमगीर की गिरफ्तारी पर पाकुड़ में फोड़े गए पटाखे और बांटे गए मिठाई। Jharkhand के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम को ईडी ने बुधवार की देर रात गिरफ्तार कर लिया है। उनकी गिरफ्तारी के बाद पाकुड़ के व्यवसायी शंभू नंदन ने जमकर पटाखे फोड़े और लोगों के बीच मिठाइयाँ बांटी है। व्यवसायी शंभू नंदन ने जिला मुख्यालय के हरिनडंगा बाजार में व्यवसायियों और राहगीरों के बीच मिठाइयाँ बांटी है। शंभू नंदन ने बताया कि 22 जून 2020 में बरहड़वा नगर पंचायत टोल टैक्स का टेंडर नहीं लेने की धमकी तत्कालीन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा ने मंत्री आलमगीर आलम के मोबाइल से दी थी। उसके बाद टेंडर में भाग लेने पर उनके गुर्गों ने मारपीट भी की थी। इसी मामले को लेकर बरहड़वा थाना में प्राथमिकी भी दर्ज कराई गई थी। Jharkhand में आज से चढ़ेगा पारा, 18 से लू का अलर्ट। रांची समेत राज्य भर में गुरुवार से गर्मी अपने तेवर फिर दिखा सकती है। पश्चिम की शुष्क और गर्म हवा के चलते आसमान में आंशिक बादल रहने से उमस भरी गर्मी लोगों को परेशान कर सकती है। अगले तीन से चार दिन में अधिकतम तापमान में तीन से पाँच डिग्री का उछाल भी आने के आसार हैं। वहीं मौसम विभाग ने 18 और 19 मई के लिए हीट वेव का येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। इसका ज़्यादातर असर संताल परगना और कोल्हान क्षेत्र में देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के मुताबिक 20 मई को मौसम में फिर से बदलाव के संकेत हैं। वहीं इस दिन राज्य में कहीं-कहीं बादल छाने और तेज हवा व गरज के साथ छिटपुट बारिश हो सकती है। रांची ट्रैफिक व्यवस्था में होमगार्ड के 600 जवान लगेंगे। रांची की ट्रैफिक व्यवस्था संभालने के लिए होमगार्ड के जवानों को भी लगाया जाएगा। करीब 600 जवानों की इसके लिए पोस्टिंग की जाएगी। सरकार की ओर से बुधवार को यह जानकारी हाई कोर्ट को दी गई है। इस पर जस्टिस आर मुखोपाध्याय और जस्टिस दीपक रोशन की अदालत ने गृह विभाग को यह बताने को कहा है कि होमगार्ड जवानों को कब से ट्रैफिक संभालने की जिम्मेदारी दी जाएगी। रांची की ट्रैफिक व्यवस्था सुधारने के लिए दायर जनहित याचिका पर सुनवाई के दौरान अदालत ने यह जवाब मांगा है। धन्यवाद।